हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज की कहानी का शीर्षक है, लक्ष्मी जी का निवास कहाँ होता है। एक साहूकार था, वह लक्ष्मी जी का परम भक्त था। वह लक्ष्मी जी की खूब पूजा पाठ किया करता था। एक बार सेठ से लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं और वहां से जाते समय कहती हैं, मैं जा रही हूँ, अब मेरी जगह टोटा अर्थात नुकसान यहाँ निवास करेगा, तुम तैयार हो जाओ, लेकिन मैं तुम्हें जाते जाते एक भेंट देना चाहती हूँ, तुम जो चाहो सो मांग लो। सेठ बहुत समझदार था। उसने दोनों हाथ जोड़कर माता से विनती की, टोटा आए तो आने दो, मैं आपसे एक वरदान चाहता हूँ कि मेरे परिवार में आपसी प्रेम बना रहे, बस यही मेरी इच्छा है। लक्ष्मी जी ने तथास्तु कहा और वहां से चली गई। कुछ दिनों के बाद सेठ की सबसे छोटी बहू खिचड़ी बनने रख देती है, उसमें नमक वगैरह सब डाल देती है और दूसरे कामों में लग जाती है। फिर दूसरे लड़के की बहू आती है, उसने भी बिना चखे उसमें नमक डाल देती है और चली जाती है। इसी प्रकार एक के बाद एक चारों बहुएं नमक डालकर चली जाती हैं। उसके बाद सास आती है, वह भी नमक डाल देती है। शाम को उस समय जब सेठ जी खाने के लिए आते हैं तो सबसे पहला निवाला मुंह में रखते हैं तो उसमें ज्यादा नमक होता है, लेकिन सेठ जी समझ गए कि अब टोटा आ चुका है। वे चुपचाप खिचड़ी खाकर चले जाते हैं। फिर बड़ा बेटा आता है, पहला निवाला मुंह में रखता है और पूछता है, पिताजी ने खाना खा लिया? क्या कहा उन्होंने? सभी ने उत्तर दिया, हाँ खा लिया, कुछ नहीं बोले। अब लड़के ने सोचा, जब पिताजी ने कुछ नहीं बोला तो मैं भी चुपचाप खा लेता हूँ। इस प्रकार करके एक एक आते गए और पहले वाले के बारे में पूछते गए और चुपचाप खाना खाते गए। रात को टोटा सेठ से हाथ जोड़कर कहने लगा, मैं जा रहा हूँ। सेठ ने कहा, क्यों, क्या हुआ? तब टोटा बोला, आप एक किलो तो नमक खा गए, फिर भी कोई लड़ाई झगड़ा मन मुटाव नहीं हुआ, मेरा यहाँ कोई काम नहीं है। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, जहाँ झगड़ा, कमजोरी, मन मुटाव होता है, वहीं टोटे की असली पहचान होती है और जहाँ परिवार में प्रेम होता है वहाँ ही लक्ष्मी जी का वास होता है और छोटे बड़े का सम्मान होता है।